Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel free knowledge 1998 पर। दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं कि C I S F central industrial security force, दोस्तों CISF में आप सभी के लिए न्यू वैकेंसी जारी कर दिया गया है। और दोस्तों ये जो न्यू वैकेंसी जारी किया गया है दोस्तों ये ऑफलाइन है। दोस्तों इसके जो फॉर्म होंगे वो ऑफलाइन आपको फ्लिप करना। दोस्तों ये वैकेंसी ऑनलाइन नहीं है, ये सबसे पहले आपको बताना ज़रूरी है। दोस्तों ये कोई फेक नोटिफिकेशन नहीं है और ये मैं कोई फेक वीडियो नहीं बना रहा हूँ। आप स्क्रीन पर देख रहे हो, ये जो इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर आप जाके अपने मोबाइल पर भी देख सकते हो। दोस्तों इसका जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है आप खुद भी अपने मोबाइल पर देख देख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हो वर्ष 2020 की द्वारा भर्ती अधिसूचना करके इसका जो ये वैकेंसी दिसंबर के माह में भी इसका नोटिफिकेशन आ गया था। इकतीस दिसंबर को इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। दोस्तों इसको आप अपने मोबाइल पर भी देख सकते हो। दोस्तों जो CISF है, CISF, B S F और I T B P, ये जो वैकेंसी दोस्तों आपको ऑफलाइन ही देखने को मिलती है। इसका जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं होता। दोस्तों ये वैकेंसी मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि ये ऑफलाइन वैकेंसी है। दोस्तों इस वैकेंसी की पूरी जानकारी मैं अपने इस वीडियो पर दूंगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कहना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि ऐसे वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। दोस्तों अब मैं इसकी आप अब मैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर आपको ले चलता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे हो, महानिदेशालय केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, गृह मंत्रालय। दोस्तों ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप स्क्रीन पर देख भी सकते हो। मैं आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा रहा हूँ। Recruiting of assistant sub inspector L D C E for the year 2020 notification. दोस्तों ये जो आपकी जो भर्ती आई है कौन सी पोस्ट के लिए आई, मैं आपको बता दूं कि only head constable, constable, tradesman, I और सब इंस्पेक्टर और आईएसआई के लिए इसकी जो वैकेंसी आई हुई है। दोस्तों मैं आपको इसके पोस्ट की जानकारी दे दूं कि इसमें कितनी पोस्ट है। दोस्तों इसमें पोस्ट है 690 वैकेंसी इस पर जारी कर दिया गया है। 690 पोस्ट पर आपकी जो C I C I S F में जो पोस्ट है उसके लिए आपकी भर्तियां होना है। तो दोस्तों ये आपकी भर्तियां जोन वाइज दिया गया है, इसमें आप देख सकते हो। इसका नोटिफिकेशन, इसका जो नोटिफिकेशन मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा, वहां से आप इसको इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों अब मैं आपको बता दूं इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। दोस्तों आपका टेंथ प्लस ट्वेल्थ पास होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों ये तो था जीडी और ट्रेडमैन के लिए। दोस्तों जो एसआई पद है उसमें दोस्तों आपका क्वालिफिकेशन आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप दोस्तों इसको क्वालिफाई इसको इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों दोस्तों पहले हम बात कर लेते हैं इसके हाइट की। तो दोस्तों इसमें आपकी पहले एज की बात, आपको पहले एज बता देता हूं दोस्तों, आपकी इसमें एज कितना होने वाला है। दोस्तों जो एस सी, एस टी और ओ बी सी, इन तीनों के लिए दोस्तों आपकी जो एज रहेगी 18 से 23 ईयर तक होने वाली है। और दोस्तों जो ओ बी सी की भी है वो भी 23 ईयर तक होने वाली है। दोस्तों गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एस टी और ओ बी, एस टी और एस सी वालों को 5 ईयर की छूट दी जाएगी और ओ बी सी वालों को दोस्तों 3 ईयर की छूट दी जाएगी। और दोस्तों जो जनरल कैटेगरी में जो आते हैं उनको कोई भी छूट नहीं दी गई है। अब दोस्तों हम इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो आपकी जो हाइट रहेगी 170 सेंटीमीटर रहेगी और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहेगी। और जो नॉर्थ <clears throat> नॉर्थ कैंडिडेट है दोस्तों, जो नॉर्थ कैंडिडेट उससे बिलोंग करते हैं, उनके लिए 165 सेंटीमीटर और 155 सेंटीमीटर फीमेल की रहेगी। और दोस्तों इसमें कुछ लोगों को छूट भी दी गई है, आप देख सकते हो यहाँ पर इन लोगों को छूट दी गई है हाइट में और चेस्ट में भी। और मैं चेस्ट की बात करूँ दोस्तों इसमें तो आपका चेस्ट जो है एट्टी, एट्टी आपका नॉर्मल होना चाहिए और 85 आपका इम्प्रेशन होना चाहिए। मेल कैंडिडेट के लिए दोस्तों ये आपका नॉर्मल 80 होना चाहिए और जो इम्प्रेशन में 85 आपका चेस्ट आना चाहिए। दोस्तों इसमें हम आपके पेपर की बात करें तो आपका 200 मार्क्स का आपका एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें आपका दोस्तों जनरल इंटेलिजेंट रीजनिंग रहेगी, जनरल अवेयरनेस रहेगी और नंबरिक एबिलिटी रहेगी और कंप्रेशन ऑफ कम्युनिकेशन स्किल रहेगा। तो आपका टोटल दो टू हंड्रेड मार्क्स का पेपर होने वाला है। दोस्तों आपको मैं बता दूं, मैं आपको बार-बार बता रहा हूं, ये वैकेंसी ऑनलाइन नहीं है, इसलिए ऑफलाइन है। आप इसका ऑफलाइन जाके इसका एप्लीकेशन फ्लिप कर सकते हो। अब दोस्तों मैं इसमें ग्राउंड की बात कर लेता हूं तो आपका 1.6 किलोमीटर आपका ग्राउंड होगा और दोस्तों फीमेल के लिए रहेगा 800 मीटर्स रहेगा, जिसको इनको 4 मिनट में क्वालिफाई करना है और मेल के लिए 6 मिनट 30 सेकंड में इसको क्वालिफाई करना है। और दोस्तों सेकंड नंबर पर 100 मीटर का रेस होगा आपका, जिसको आपको 16 सेकंड में क्वालिफाई करना है और फीमेल का भी होगा तो उसको 18 सेकंड में पार करना है। अब दोस्तों हाइट की बात करता हूँ, हाइट, हाइट जंप की है, इसमें हाइट जंप भी मांगा गया है। इसमें हाइट जंप 3.9 फीट होगा, वो आपको 3 चार्ज दिए जाएंगे। और गर्ल का जो है दोस्तों फीमेल के लिए है 3 फीट आपको गड्ढा जंप किया जाएगा। और दोस्तों जो आपका जो 3 बार चांस दिए जाएंगे। और लॉन्ग जंप का भी दिया हुआ है, लॉन्ग जंप आपका 12 फीट रहेगा, 3 चांस दिए जाएंगे इसमें भी, और फीमेल को भी 3 चांस दिए जाएंगे और इसका 9 फीट रहेगा। और शॉर्ट पुल अप की बात करूँ दोस्तों तो आपको 16 एल एल पी एस मारना है, चौदह फोर एट फीट, इन 3 चांस आपको दिए जाएंगे। तो ये था दोस्तों आपका ग्राउंड का फिजिकल का था ये दोस्तों।
और दोस्तों अब मैं लास्ट डेट का आपको बता दूं कि और आपको ध्यान दिला दूं कि इसकी लास्ट डेट जो है 5/2/2021 रहेगी, मैं आपको बताया था। और जो आपका जो फॉर्म फिलअप होना है तो वो तो चालू हो गया है दोस्तों, 31 दिसंबर से चालू हो गया है, 31/12/2020 से इसका चालू हो गया है एप्लीकेशन फिलअप करना। और दोस्तों अलग-अलग जोन वाइज है उनका अलग-अलग डेट दी गई है कि उनकी लास्ट डेट कब है और कैसा है करके। तो दोस्तों ये इसका पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन था, मैंने आपको बता दिया हूँ। एक बार और आपको ध्यान दिला दूँ कि इसकी जो लास्ट डेट है 5/2/2021 रहेगी। और जो इसकी <clears throat> complete recognise C I S N Noida, आप इसको दोस्तों आराम से पढ़ लीजिएगा। जो मैंने आपको जानकारी देना था मैंने इसको मैं दे दिया हूँ। तो दोस्तों जाइए और आप इस CISF की वैकेंसी को आपका एप्लीकेशन करिए दोस्तों, आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है। आपको एक बार और याद दिला देता हूँ मैं कि दोस्तों इसका जो है लास्ट डेट मैंने आपको बता दिया हूँ 5/2/2021 रहेगी करके। दोस्तों 690 पोस्ट पर इसकी 690 पोस्ट इसकी आई हुई है। दोस्तों यदि आप CISF पर जाना चाहते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है। I hope दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों हम हमारे चैनल पर गवर्नमेंट जॉब के अपडेट डालते रहते हैं और आर्मी रैली की बहालियाँ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालते रहते हैं। तो दोस्तों तो आप एक भी हमारी वीडियो मिस ना करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको एक भी गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। Jai Hind.